Hello friends, welcome to my channel IGNOU assignment Guru. आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है आप सभी को। मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ, जो भी आपके दिसंबर 2020 के एग्जाम होने वाले हैं उस एग्जाम से रिलेटेड जितने भी अपडेट्स है जो कि आप सभी को पता होना चाहिए, जितने भी इंपॉर्टेंट डेट्स है असाइनमेंट की, एग्जाम फॉर्म की, प्रोजेक्ट्स की एंड आपके दिसंबर के एग्जाम से रिलेटेड जितने भी इंफॉर्मेशन है वो जो है मैं आज की इस वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूँ। सो मेक श्योर आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। सो फ्रेंड्स देखिए, मैंने जो इग्नू आर सी टू यानी कि रीजनल सेंटर टू का एक जो है नोटिफिकेशन ओपन कर लिया, जहाँ पे कि आपका काफी क्लियरली लिखा हुआ है काफी चीज। सबसे पहले हम बात करते हैं असाइनमेंट सबमिशन की लास्ट डेट के बारे में। सो असाइनमेंट सबमिशन की आपकी लास्ट डेट होने वाली है पंद्रह दिसंबर। अब काफी सारे स्टूडेंट पूछ रहे थे कि असाइनमेंट सबमिशन की लास्ट डेट किन स्टूडेंट्स के लिए है। जितने भी प्रोग्राम्स है आपके सभी के लिए एक्सटेंड कर दी गई है लास्ट डेट। आप सभी कोई से प्रोग्राम में कोई मैटर नहीं करता है। अगर आपको दिसंबर में अपने एग्जाम देने थे, उसके लिए आपको असाइनमेंट सबमिट करने थे, तो आप जो है पंद्रह दिसंबर तक अपने असाइनमेंट जो है सबमिट कर सकते हैं। साथ ही में सेम चीज अप्लाई होती है आपके project, internship, field work, journal पे भी, जिसकी लास्ट डेट आपकी पंद्रह दिसंबर तक एक्सटेंड कर दी गई है। ठीक है, एंड साथ ही एग्जाम फॉर्म यानी कि अब जो है आप अपना एग्जाम फॉर्म भी इग्नू में भर पाएंगे। लास्ट डेट जो है आपकी उसकी भी एक्सटेंड कर दी गई है पंद्रह दिसंबर। अगर आप अभी जाएंगे अपने एग्जाम फॉर्म को आप जाके चेक करेंगे तो वहां पे देखिए आपकी लास्ट डेट जो है पंद्रह दिसंबर लिखा हुआ है एक्सटेंडेड। सो पंद्रह दिसंबर तक आपकी एग्जाम फॉर्म, असाइनमेंट सबमिशन और प्रोजेक्ट जर्नल जो भी आपके फील्ड वर्क था उन सभी की लास्ट डेट को जो है पंद्रह दिसंबर तक एक्सटेंड कर दिया गया है। सबसे बड़ी अपडेट आपकी कि आपके एग्जाम कब होंगे दिसंबर के। जी हाँ, आप सभी के लिए काफ़ी काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के लिए तो ये बहुत बुरी खबर है। आप सोच के देखिए, जिन भी स्टूडेंट ने जून 2020 में अपने फाइनल ईयर के स्टूडेंट थे या कुछ भी था, उन्होंने अपने एग्जाम नहीं दिए थे सितंबर में, मान लीजिए फाइनल ईयर वालों के, ठीक है, और जो आपके इंटरमीडिएट सेमेस्टर या फिर जो भी फर्स्ट सेमेस्टर वाले या फर्स्ट ईयर वाले स्टूडेंट थे, इंटरमीडिएट ईयर वाले स्टूडेंट थे, उन सभी के एग्जाम आपके दिसंबर में होने थे, बट उसको भी अब पोस्टपोन कर दिया गया, अब वो फेब्रवरी में होंगे। तो कितना ज़्यादा आपका टाइम जो है बर्बाद हो चुका है, आप सभी यहाँ पे देख सकते हैं। सो आपके एग्जाम जो है अभी तो बोला गया है फेब्रवरी के फर्स्ट वीक से लिए जाएंगे, बट अभी कोई ऑफिशियल डेट नहीं है, तो फेब्रवरी के मंथ में आपके एग्जाम कंडक्ट किए जाएंगे। इस चीज़ का अपडेट इग्नू आगे चल के देगा आपको, बट अभी के लिए आपके दिसंबर के जित यहाँ पे काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ये भी पूछ रहे थे कि किन इस, अ, कि हमारे हम जून वाले स्टूडेंट हैं उनके एग्जाम फेब में होंगे या जनवरी वालों के। सो आप सभी को बता दूं, जिन भी स्टूडेंट के एग्जाम दिसंबर में होने थे, चाहे वो जनवरी वाले स्टूडेंट हो चाहे वो जून वाले स्टूडेंट हो, सभी के एग्जाम जो है फेब्रवरी के मंथ में कंडक्ट कराए जाएंगे। सो इस चीज़ का भी आप सभी ध्यान रखिएगा कि अब दिसंबर में आपके कोई एग्जाम नहीं होंगे। जिन भी स्टूडेंट्स के एग्जाम दिसंबर में होने थे, चाहे वो बैक के पेपर दे रहे हो, चाहे वो जून के पेपर दे रहे हो, चाहे वो अपना न्यू एग्जाम दे रहे हो, चाहे वो कुछ भी कर रहे हो, उन सभी के एग्जाम जो है फेब्रवरी के मंथ में जो है कंडक्ट करवाए जाएंगे। तो इस चीज़ का आप सभी ध्यान रखिएगा। जिस चीज़ के असाइनमेंट की लास्ट डेट पंद्रह तारीख है, project, internship, field work, journal की पंद्रह तारीख है, और एग्जाम फॉर्म भी आप पंद्रह दिसंबर तक अपना जो है सबमिट कर सकते हैं। एंड उसके बाद देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि आपका अगर मान लीजिए जो भी जून 2020 वाले स्टूडेंट थे, उन सभी का अगर रजिस्ट्रेशन एक्सपायर हो रहा होगा, आप सभी को पता होगा कि आपको एक मैक्सिमम पीरियड दिया जाता है जिसमें कि आप अपने प्रोग्राम को जो कंप्लीट कर सकते हैं। अगर वो मैक्सिमम ड्यूरेशन आपकी खत्म हो रही होंगी सो उस चीज़ को भी एक्सटेंड कर दिया जाएगा जून 2021 तक। सो उस चीज़ का भी आप ध्यान रखिएगा, ये सिर्फ उन स्टूडेंट्स के लिए है जिनके भी एग्जाम जून 2020 में होने थे, जिन भी स्टूडेंट ने अपना एग्जाम फॉर्म जो है जून 2020 एग्जाम के लिए फिल किया था। ठीक है, उसके बाद हम बात कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे ये जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। अब आप सभी को इसको पढ़ने से पहले मैं आप सभी को एक चीज़ बताता हूँ, जो 12 अक्टूबर की बात है, जो सबसे पहला आपका एग्जाम फॉर्म आया था। देखिए वहाँ पे 8 पॉइंट जो है लिखा हुआ था, आप पढ़ के देखिए इस 8 पॉइंट में जो है क्या लिखा हुआ था। अगर स्टूडेंट ने एनी कोर्स के लिए भी अपना एग्जाम दिया है, in case the student has appeared in any of the course in September October exam and wish to appear in December exam rest of the course, he has to submit a fresh exam form for the rest courses. ठीक है, अब यहाँ पे जाके देखिए इन्होंने क्या लिखा है, जो नया अपडेट आया है। The student who applied to appear in term and examination June 2020 held in September but could not appear in any or all the courses will automatically to be permitted in term and examination. So अभी जो है काफी ज्यादा गाइडलाइन चेंज कर दी गई है। जो आपकी सबसे पहली गाइडलाइंस आई थी उसको भी अब जो है चेंज कर दिया गया है। इसके बाद एक और गाइडलाइंस आई थी उसको भी चेंज कर दिया गया है। तीसरी गाइडलाइन जो है आपके आ रखी है इसको जो कि यहाँ पे लिख दिया गया कि ऑटोमेटिकली आपको परमिट कर दिया जाएगा। सो इग्नू जो है बहुत ज़्यादा अपनी गाइडलाइंस को चेंज कर रहा है अपने एग्जाम फॉर्म से रिलेटेड। सो आपकी जो फाइनल गाइडलाइंस है अभी के लिए तो यही है कि यहाँ पे देखिए साफ साफ आपका लिखा हुआ है कि जिन भी स्टूडेंट ने दिसंबर में दिसंबर का अपना एग्जाम फॉर्म भरा था, उन स्टूडेंट ने कोई भी कोर्स में अपीयर नहीं हुआ था या फिर किसी में हुआ था या फिर किसी में नहीं हुआ था, एनी भी कोर्स भी लिखा हुआ है, देख सकते हैं, could not appear in any course या फिर all of the courses will automatically permitted to appear in term and examination December 2020, जो कि अब आपके फरवरी में होने वाले हैं। सो सिंपल से यहाँ पे लिखा हुआ है कि आपको जो ऑटोमेटिकली परमिट कर दिया जाएगा अपने दिसंबर एग्जाम के लिए, जो कि आपके फरवरी में होंगे। और नीचे लिखा हुआ है जिन भी स्टूडेंट ने अप्लाई नहीं किया था अपने जून 2020 के एग्जाम्स के लिए, तो वो जो अपना एग्जाम फॉर्म भर सकता है अगर वो एग्जाम देना चाहते हैं तो। सो इस चीज़ का भी आप ध्यान रखिएगा। और यहाँ पे लिखा हुआ है कि दिसंबर 2020 में अगर जून 2020 वाले स्टूडेंट है जिन्होंने भी जून 2020 का एग्जाम फॉर्म भरा था, अगर वो अपना एग्जाम दिसंबर में देना चाहते हैं, जो कि एग्जाम आपके फैम में होंगे, तो उन सबको जो है फी पे करने की जरूरत नहीं है, ये तो हमें बहुत पहले से पता था। तो यही था आज की इस वीडियो में, आपको लास्ट सारी सारी इंपॉर्टेंट डेट्स जो है मुझे बतानी थी, जो कि मैंने आप सभी को बता दी है। सो आप सभी चेक कर सकते हैं। असाइनमेंट की 15 तारीख, प्रोजेक्ट्स, इंटर्नशिप, फील्ड वर्क की आपकी 15 तारीख, आपके एग्जाम फॉर्म के 15 तारीख, दिसंबर के एग्जाम अब आपकी फरवरी के मंथ में जो है कंडक्ट कराए जाएंगे।